नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम बात करेंगे महिला एवं बाल विकास विभाग राजस्थान जयपुर द्वारा जारी किए गए एक नोटिफिकेशन के बारे में, जिसके अंतर्गत पूर्व प्राथमिक शिक्षा अध्यापक सीधी भर्ती परीक्षा 2018 का आयोजन किया जाएगा, जिसकी योग्यता रहेगी सीनियर सेकेंडरी, कुल पद हैं 1310, वेतनमान पे मैट्रिक्स एल फाइव जो करीब बीस हज़ार रुपये के आसपास होगा। चर्चा में आगे बढ़ने से पहले बताना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके इसे ब्लैक कर दीजिए। पास में दिए गए बेल आइकन पर क्लिक करके आप हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त कर पाएंगे। तो चलिए देख लेते हैं क्या नोटिफिकेशन और क्या-क्या रहेंगी इसकी रिक्वायरमेंट्स। आप देख पा रहे हैं राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड जयपुर की विस्तृत विज्ञप्ति है जो 21 अगस्त 2018 को जारी की गई थी। तो आप देख पा रहे हैं इसमें सबसे ऊपर लिखा गया है पूर्व प्राथमिक शिक्षा अध्यापक सीधी भर्ती परीक्षा 2018। पद का नाम है पूर्व प्राथमिक शिक्षा अध्यापक। पदों की कुल संख्या है 1310, जो कि गैर अनुसूचित क्षेत्र में 1000, अनुसूचित क्षेत्र में 310 है। इस प्रकार कुल 1310 है। महिला एवं बाल विकास विभाग द्वारा इतनी बड़ी सीधी भर्ती पहली बार आयोजित की जा रही है, जहां कुल पद हैं 1310। बात कर लेते हैं आवेदन प्रक्रिया के बारे में, तो आप आवेदन अपनी S S O I D द्वारा ही कर पाएंगे। अगर अभी तक आपने अपनी S S O I D create नहीं कर रखी है तो आप हमारे चैनल पे S S O I D कैसे क्रिएट करें ये देख पाएंगे। अब बात कर लेते हैं परीक्षा शुल्क के बारे में, जिसके तहत सामान्य वर्ग व क्रीमीलेयर श्रेणी के अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग के आवेदन हेतु आपको देने होंगे साढ़े चार सौ रुपये। राजस्थान के नॉन क्रीमीलेयर वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग के आवेदन हेतु आपको देने होंगे साढ़े तीन सौ रुपये। एस सी एस टी वर्ग के लिए होगा दो सौ पचास रुपये। अगर आपके परिवार की वार्षिक आय ढाई लाख रुपए से कम है तो आपको दो सौ पचास रुपये ही देने होंगे। अब बात कर लेते हैं प्रवेश पत्र के बारे में। बोर्ड द्वारा समस्त अभ्यर्थियों को बोर्ड की वेबसाइट के माध्यम से ही ऑनलाइन प्रवेश पत्र जारी किए जाएंगे। बोर्ड द्वारा डाक से कोई भी प्रवेश पत्र नहीं भेजा जाएगा। तो यहाँ साफ-साफ लिखा गया है कि बोर्ड ऑनलाइन ही प्रवेश पत्र जारी करेंगे, किसी प्रकार की डाक द्वारा आपको प्रवेश पत्र नहीं भेजे जाएंगे। अब बात कर लेते हैं वर्गवार आरक्षण की, तो विस्तृत विज्ञप्ति आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मिल जाएगी। वहाँ आप बड़ी आसानी से देख पाएंगे कि किस वर्ग हेतु कितनी सीट रिजर्व है और किस तरह का आरक्षण यहाँ उपलब्ध करवाया गया है। देन हम बात कर लेते हैं वेतनमान की, तो यहाँ लिखा गया है सातवें वेतन आयोग के अनुसार पूर्व प्राथमिक शिक्षा अध्यापक का वेतनमान पे मैट्रिक्स लेवल पाँच निर्धारित है। तो जो मैंने आपको पहले बता दिया था पे मैट्रिक्स एल फाइव में ये लगभग बीस से बाईस हज़ार रुपये के आसपास होगा। परिवीक्षा काल में राज्य सरकार द्वारा नियमानुसार नियत मासिक पारिश्रमिक देय होगा, मतलब जो फिक्स पे है वो ही देय होगा, जिसमें टी ए डी ए वगैरह आपको दे नहीं होगा।
बात कर लेते हैं पात्रता एवं शैक्षणिक योग्यता के बारे में। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान से सीनियर सेकेंडरी या मान्यता प्राप्त बोर्ड की उसके समतुल्य है। तब राजस्थान बोर्ड से आपने सीनियर सेकेंडरी की हो या फिर आपके पास इस समतुल्य कोई अदर सर्टिफिकेट हो। नेक्स्ट है अध्यापक शिक्षा राष्ट्रीय परिषद द्वारा मान्यता प्राप्त संस्था से दो वर्षीय नर्सरी अध्यापक प्रशिक्षण में प्रशिक्षण का प्रमाण पत्र, तो जो एक सर्टिफिकेट है ये आपको चाहिएगा। नेक्स्ट है देवनागरी लिपि में लिखित हिंदी का व्यवहारिक ज्ञान तथा राजस्थान की संस्कृति का ज्ञान, ये होना आपको अनिवार्य है। अन्य योग्यताएँ आप विस्तृत विज्ञप्ति में पढ़ लेंगे। राष्ट्रीयता है, भारत का नागरिक हो, नेपाल का प्रजाजन हो, भूटान का प्रजाजन हो। नेक्स्ट है तिब्बत शरणार्थी, जो दिनांक एक एक बासठ से पहले भारत में स्थायी रूप से बसने के विचार से आया था। बात कर लेते हैं आयु सीमा की, तो यहाँ लिखा गया है कि एक जनवरी 2019 को 18 वर्ष की आयु प्राप्त कर चुका हो या 40 वर्ष का नहीं। मतलब आपकी उम्र 1 जनवरी 2019 तक 18 वर्ष से ना हो और 40 वर्ष से अधिक ना हो। यहाँ पे उच्चतम आयु सीमा में छूट हेतु कुछ दिशा निर्देश दिए गए हैं, वो आप पढ़ लेंगे। नेक्स्ट है अंशदायी पेंशन। नए भर्ती नियुक्त होने वाले कर्मचारी के लिए नियमानुसार अंशदायी पेंशन योजना लागू होगी। जो न्यू पेंशन स्कीम है वही लागू होगी। नेक्स्ट है विवाह पंजीयन, आपको अपना विवाह पंजीयन प्रस्तुत करना होगा। बात कर लेते हैं परीक्षा शुल्क जमा कराने एवं ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की अवधि के बारे में। तो यहाँ साफ साफ स्पष्ट किया गया है कि दिनांक उनतीस नौ दो हज़ार अठारह से अट्ठाईस दस दो हज़ार अठारह को मध्य रात्रि बारह बजे तक जमा कराया जा सकता है। मतलब जो ऑनलाइन आवेदन है आप उनतीस सितंबर 2018 से 28 अक्टूबर 2018 को मध्य रात्रि 12 बजे तक कर पाएंगे। बात कर लेते हैं परीक्षा का माह एवं दिनांक। तो यहाँ लिखा गया है कि संभवतः नवंबर या दिसंबर 2018 में आवंटित परीक्षा केंद्रों पर करवाई जाएगी। मतलब इस साल के अंत तक ये एग्ज़ाम कंडक्ट करवा देंगे। नेक्स्ट है अनापत्ति प्रमाण पत्र, जो एनओसी है वो अगर आप किसी विभाग में कार्यरत है तो वहाँ से आपको एक एनओसी सर्टिफिकेट इशू करवाना होगा। नियुक्ति की योग्यताएं ये आप यहाँ से पढ़ लेंगे। आवेदन कैसे करें ये रीड आउट कर लेंगे आप। फोटोग्राफ वगैरह इनके बारे में लिखा गया है। हस्ताक्षर कैसे अपलोड करें। नेक्स्ट है ऑनलाइन आवेदन में संशोधन की प्रक्रिया। यदि कोई अभ्यर्थी अपना ऑनलाइन आवेदन में संशोधन करना चाहता है तो आवेदन प्राप्ति की अंतिम दिनांक के पश्चात सात दिवस के भीतर निर्धारित शुल्क तीन सौ रुपये देकर ऑनलाइन आवेदन में संशोधन करा सकता है। तो यहाँ पर साफ लिखा गया है कि आप अपने ऑनलाइन आवेदन पत्र में कोई संशोधन करना चाहते हैं तो लास्ट डेट के बाद आपको सात दिवस का वक्त और दिया जाएगा, लेकिन इसके लिए आपको तीन सौ रुपये अतिरिक्त देने होंगे।
नेक्स्ट है श्रुति लेखन की सुविधा, प्रमाण पत्रों का सत्यापन, जो जो प्रमाण पत्र चाहिए वो आप यहाँ से पढ़ लेंगे। नेक्स्ट लिखा है पूर्व प्राथमिक शिक्षा अध्यापक के पदों पर भर्ती हेतु परीक्षा की स्कीम एवं परीक्षा का पाठ्यक्रम। परीक्षा की स्कीम, परीक्षा का प्रश्न पत्र बहुविकल्पी होगा। प्रश्न पत्र सौ अंकों का होगा, न्यूनतम चालीस मार्क्स आपको लाने आवश्यक होंगे। परीक्षा का स्तर दो वर्षीय नर्सरी अध्यापक प्रशिक्षण पाठ्यक्रम के समतुल्य होगा। नियुक्ति प्राधिकारी राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ऐसे किसी अभ्यर्थी की सिफारिश नहीं करेगा जो न्यूनतम चालीस प्रतिशत अंक प्राप्त करने में विफल रहता है। मतलब मिनिमम फोर्टी परसेंट मार्क्स तो आपको ऑब्टेन करने ही होंगे, चाहे आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो। नेक्स्ट यहाँ बोर्ड की वेबसाइट है, वो लिखी है, जो है W W dot R S M W S B dot Rajasthan dot G O V dot in. उम्मीद करता हूँ दी गई जानकारी से आप संतुष्ट होंगे। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thanks for watching, take care, bye bye.